Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बुनना बहुत ईजी है। ये लेडीज़, किड्स, जेंट्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। ये वन रो पैटर्न है। अब मैं इसको बुन के बताती हूँ कि इसको कैसे बुनना है। ये मैंने पैटर्न का एक छोटा सा बेस बना लिया है। तो इसमें मैंने सिक्सटीन फंदे लगाए हुए हैं। आप अपनी स्वेटर के हिसाब से फंदे लगाना और पैटर्न फ्रंट साइड से स्टार्ट करना। तो ये फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है। तो पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। आगे के दो फंदे सीधे बुनने हैं। अब आगे धागा ऐसे फोल्ड करके ले आना है फ्रंट साइड को, फिर बैक साइड को ले जाना है और आगे के दो फंदे फ्रंट साइड को उल्टे बुनने हैं ऐसे, फिर धागा बैक साइड को खींच लेना है। लेकिन ये जो दो फंदे बुने हैं, जो ये ये वाले फंदे बुने हैं हमने, उसी धागे से आगे बुनने हैं। आगे के दो फंदे सीधे बुनने हैं। आगे भी इन दो फंदों में पैटर्न डालना है। तो ऐसे धागा फोल्ड करके फ्रंट साइड को ले आना है, फिर बैक साइड को ले जाना है और इन दो फंदों को फ्रंट साइड को उल्टा बुनना है, लेकिन जिस धागे से हम पीछे से बुनते आए हैं उसी धागे से बुनने हैं ऐसे, और बैक साइड को ऐसे खींच लेना है। आगे दो फंदे सीधे बुनने हैं। आगे भी दो फंदों में पैटर्न डालना है। फ्रंट साइड को ऐसे ले आना धागा, फिर बैक साइड को ले जाना है फोल्ड करके, उसी से ये वाले फंदे आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं और बैक साइड को धागा खींच लेना है। आगे के दो फंदे सीधे बुनने हैं। लास्ट फंदा इसको भी बुन लेना है। तो ये फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। ये जो पैटर्न है ये वाला, ये सिर्फ वन रो वाला ही पैटर्न है, लेकिन ये, ये जो स्वेटर में आप डालेंगे तो ये पूरे हर एक सिलाई में चेंज होता रहेगा। जैसे फर्स्ट रो, थर्ड रो, इसमें चेंज होता रहेगा ये, लेकिन पैटर्न सिर्फ ऐसा ही डलेगा, जो फर्स्ट रो में डाला है वैसा ही। तो जैसे यहाँ पर डाला है, फिर साइड को ऐसे फंदे बढ़ा के डाले गए हैं। तो मैं बताती हूँ आगे। ये फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब सेकंड रो बैक साइड। तो बैक साइड में हमने सभी फंदे उल्टे ही लगाने हैं। ये फ्रंट साइड है। अब थर्ड रो डालनी हमने, तीसरी सिलाई, तो इसमें चेंज होगा। पैटर्न तो सिर्फ वन रो वाला है, लेकिन ये हर जो फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ इन सिलाइयों में ये चेंज होगा। जैसे फ्रंट साइड वाली कोई भी सिलाई है उसमें चेंज होता रहेगा ये।
अब आगे फंदा सीधा बुनना है। अब ये पहले हमने इन दो फंदों में पैटर्न डाला था, अब इस फंदे को छोड़ देना है। ये ये वाला फंदा और ये साथ में ये इधर वाला फंदा, इन दोनों में पैटर्न डालना है। अब इस साइड वाला फंदा जो भी होगा इसमें पैटर्न डालना है। अब धागा फ्रंट साइड को ऐसे फोल्ड करके ले आना है। जिस फंदे से बुनते आए हैं उसी से आगे के दो फंदे फ्रंट साइड को उल्टे बुनने हैं और ये बैक साइड से ऐसे धागा खींच लेना है। ऐसे यहाँ पर हमने यहाँ के पैटर्न के एक फंदे के साथ आगे वाला फंदा, यहाँ पहले वाला फंदा इसके साथ पैटर्न डाला है। अब जो ये फंदा बचा है आगे के इस फंदे को सीधा बुनना है और ये आगे वाला फंदा एक और सीधा बुन लेना है। तो यहाँ पर भी हमने दो फंदे सीधे बुनने हैं और दो फंदों में पैटर्न हो गया है। आगे भी इन दो फंदों में पैटर्न डालना है तो धागा ऐसे फोल्ड करके ले आना है। आगे के दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, धागा बैक साइड से ऐसे खींच लेना है। तो ये आगे दो फंदे हैं, जैसे ये वाला फंदा इधर को मिला के हमने पैटर्न डाला है तो एक फंदा बचा है। अब इस फंदे को इधर को मिला के आगे वाले फंदे के साथ हमने पैटर्न डालना है। तो इसमें बीच में कोई भी फंदा सीधा नहीं है। जैसे हम पैटर्न ऊपर तक बुनते जाएंगे तो ये सीधे फंदे भी आते रहेंगे। जैसे हम पैटर्न यहाँ से इधर को डाल रहे थे, इधर को, अब ये वाला आगे वाला पैटर्न है, इन फंदों में हमने आगे को पैटर्न डालना है। आगे वाले फंदों में आगे दो फंदे सीधे बुनने हैं। अब ये जो पैटर्न वाला फंदा था इसको भी सीधा बुन लिया है, लेकिन जो ये आगे वाला पैटर्न वाला फंदा है इसको जो आगे वाला सीधा फंदा है इसके साथ पैटर्न डालना है। तो ऐसे धागा फोल्ड करके ले आना है और आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं और धागे को ऐसे बैक साइड से खींच लेना है। आगे के दो फंदे सीधे हैं। ये पैटर्न सिर्फ वन रो वाला है, लेकिन ये हर तीसरी सिलाई में चेंज होगा। जैसे first row, third row, fifth row, seventh row, इनमें चेंज होगा। तो ये जो पैटर्न का डिज़ाइन है ये यहाँ से बीच वाले पैटर्न से स्टार्ट होगा, ऐसे बनेगा ये। तो ये जो दो दो फंदों में पैटर्न डालना है, तो जो दो फंदे सीधे हैं इनमें हमने जो शुरू वाला फंदा एक एक उसको मिला के पैटर्न डालना है। लेकिन जो इससे आगे वाला ये वाला पैटर्न है, ये वाला, तो इसमें आगे वाला जो सीधा फंदा है उसमें उसको मिलाकर पैटर्न डालना है ऐसे। और जब भी जब भी हम बीच में हम पैटर्न डालेंगे तो इसमें दो फंदे आएंगे, फिर इसके ऊपर छह फंदे बन जाएंगे। तो जो बीच वाला ये दो फंदे हैं उनमें पैटर्न डालते जाना है। जैसे अब यहाँ पर छह फंदे बन गए थे सीधे, यहाँ पर बन गए थे छः फंदे, सिक्स स्टिचेज। तो जो बीच वाले टू स्टिचेज हैं उनमें हमने पैटर्न डालना। तो वैसे ही ऊपर भी जाके जैसे छः छः फंदे आ जाएँगे, सिक्स स्टिचेज आएँगे, तो बीच वाले दो स्टिचेज हैं, दो फंदे हैं, उनमें पैटर्न डालना है। और ये पैटर्न ऐसे ही डालते जाना है। और साइड में जहाँ यहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं इनको छोड़ते जाना है, आगे से आगे बढ़ाते जाना है। तो ये जो बीच वाले पैटर्न के दो फंदे हैं, इन्हीं से ही ये जो साइड में पैटर्न बढ़ रहा है इन्हीं से ही बढ़ता रहेगा ये ऐसे। तो इसमें सिर्फ ये समझने की ज़रूरत है, लेकिन पैटर्न बहुत ईजी है और ये वन रो वाला ही पैटर्न है। जैसे यहाँ पर डाला है, अब ये बैक साइड वाली रो लगेगी उल्टी, बैक साइड में कोई पैटर्न नहीं डालना है। जब ये फ्रंट साइड वाली रो आएगी तो ये वाला पैटर्न जो है ये अब इधर वाले ये दो फंदे इनमें डालना है, फिर ये दो फंदे सीधे बुनने हैं, तो दो फंदों इनमें पैटर्न डालना है। अब ये दो बीच वाले फंदे सीधे बुने जाएँगे। तो मैं थोड़ा सा और बता देती हूँ। अब फिफ्थ रो लगानी है हमने, तो पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब आगे ये जो पैटर्न है इस पैटर्न को हमने अब यहाँ को ले आना है। ये वाला फंदा है पहले वाला, इससे अब इन दो फंदों में पैटर्न डालना है। तो धागा फ्रंट साइड को ले आना फोल्ड करके, और ये दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं और धागा बैक साइड से खींच लेना है। पहले पैटर्न ये यहाँ पर था, फिर एक फंदा बढ़ा के यहाँ को ले आए पहले वाले फंदे में, फिर अब यहाँ को आगे आए, आगे दो फंदे सीधे बुनने हैं। अब आगे ये दो फंदे हैं, इनमें पैटर्न डालना है, तो इनको भी उल्टा बुनना है। फ्रंट साइड को धागा फोल्ड करके ले आके अब बैक साइड से खींच लेना है ऐसे, लेकिन धागे उससे बुनना है जिससे पहले वाले फंदे बुनते आ रहे हैं। अब जो पैटर्न है ये बीच में अब दो फंदे सीधे बुनने हैं हमने। तो जैसे फंदा हम इधर को बढ़ाते रहेंगे तो ये बीच में सीधे फंदे आते रहेंगे। और अब ये वाला जो पैटर्न वाला एक फंदा है इसको आगे वाले फंदे से बुनना है। तो जैसे धागा फोल्ड करके ले आना है, आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं और इनको बैक साइड को खींच लेना है। आगे दो फंदे सीधे बुनने हैं, फोल्ड करके फ्रंट साइड को ले आना है, आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं। धागा बैक साइड से खींच लेना है।
तो ये ये वाला जो पैटर्न है, ये फ्रंट साइड में ही पड़ेगा। बैक साइड में सभी फंदे उल्टे ही लगाने हैं। जैसे अब बैक साइड से लगानी है, फिर से लगानी फ्रंट साइड वाली रो तो उसमें ये जो पैटर्न है अब इसमें नहीं डालना है, क्योंकि ये एज वाला फंदा इसके साथ नहीं डालना है पैटर्न, इनको सीधा ही रखना है यहाँ तक। फिर ये जो फंदे आगे वाले इनमें पैटर्न डालना है, एक सीधा फंदा यहाँ से ले लेना है और एक पैटर्न वाला, और आगे के फंदे सभी सीधे ही बुनने हैं। चार फंदे आएंगे अब। फिर आगे वाला ये इसमें पैटर्न डालना है, इनको सीधा रखना है आगे वाले फंदा को। तो ये यहाँ से ही पैटर्न, यहाँ से ही ये बढ़ता रहेगा। जैसे ये वाला पैटर्न है, जैसे यहाँ से जो बीच वाले आप स्वेटर के फंदे उस हिसाब से लगाएं कि जैसे ये बीच में दो फंदे बीच में आने चाहिए। फिर यहाँ से ही फंदे बढ़ते रहेंगे। यहाँ को जो पैटर्न बढ़ा हुआ है यहाँ से साइड में बढ़ता रहेगा। एक एक फंदे में पैटर्न बढ़ाते जाना है ऐसे। फिर यहाँ से स्टार्ट करना है बीच से। जब आपके सिक्स स्टिचेज आ जाएंगे, छः फंदे आ जाएंगे, तो बीच के दो फंदे उनसे स्टार्ट कर देना आपने। फिर यहाँ पर भी जैसे ये छः फंदे आ जाएंगे तो बीच वाले वो जो टू स्टिचेज हैं उनसे फंदे, सॉरी फंदे नहीं, पैटर्न डालते जाना है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा बुना हुआ डिज़ाइन पैटर्न पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.